आमतौर पर dahi ki lassi को पिया जाता है, लेकिन हमारे जोधपुर में मखनिया लस्सी, मिश्री लाल जी की मखनिया लस्सी को खाते हुए पिया जाता है। वो कैसे? तो वो ऐसे कि वो उस लस्सी में भरपूर मात्रा में मक्खन भी डालते हैं, ड्राई फ्रूट्स भी उसमें होते हैं और उस लस्सी को पीते पीते बीच में इस तरह से मक्खन को खाया जाता है। तो यही मखनिया लस्सी आज हम बना रहे हैं। तो इस मखनिया लस्सी के लिए सबसे पहले हमें लगेगा गाढ़ा मीठा दही। तो ऐसा गाढ़ा और मीठा दही आप घर पे कैसे लगा सकते हैं, उसका डिटेल रेसिपी वीडियो मैंने बनाया हुआ है, उसका लिंक कमेंट बॉक्स में एक बार चेक कीजिएगा। इसके बाद आपका दही कभी भी खट्टा भी नहीं बनेगा और गाढ़ा दही जमेगा। अब ये बहुत गाढ़ा दही है, इसलिए इसमें सिर्फ थोड़ा सा पानी डाल रही हूँ ठंडा, लेकिन पूरी तरह ऑप्शनल है। दही पानी ना भी डालें तो चलेगा। और दही को हमें अच्छी तरह से मथना है, मिक्सर में ना करें ये काम, इस तरह से मथनी से इसे मथें तो बहुत ही बढ़िया हमारा दही तैयार हो जाएगा। एकदम स्मूथ इसका टेक्सचर हो जाता है। देखिए कितना गाढ़ा हो, हो गया है दही एकदम। अब इसमें मैं डाल रही हूँ थोड़ा सा नमक। कुछ लोग नमक नहीं डालते हैं तो वो स्किप भी कर सकते हैं। मिश्री का पाउडर, डोरा मिश्री का पाउडर मैं बना के रखती हूँ, गर्मियों में इसे रखती हूँ, शरबत शिकंजी सब में काम में लेती हूँ क्योंकि इसकी तासीर बहुत ठंडी होती है। अब इसमें डाल रही हूँ कुटी हुई इलायची भरपूर मात्रा में, इसका स्वाद बहुत अच्छा आता है। इसमें इलायची को भी कूट के डालें, पाउडर कर, मिक्सर में इसका पाउडर नहीं करें। बस तैयार है मखनिया लस्सी। अब इसे परोसने का एक तरीका होता है, ग्लास में इस तरह से गाढ़ी सी dahi ki lassi डाली जाती है। आप चाहें तो इसके अंदर भी मक्खन डाल सकते हैं, लेकिन उसे सर्व करते समय इस तरह से ऊपर घर का बना ताज़ा मक्खन डाला जाता है। इस मक्खन में नमक नहीं है, ध्यान रहे, अमूल का बटर वगैरह नहीं लेना है। घर पे जो हम मलाई से बनाते हैं मक्खन घी निकालने के लिए, वो मक्खन इस पे डालना है। थोड़े से काजू मैंने भिगो के रखे थे टुकड़े, वो इस पे डाल दिए हैं। पिस्ता के थोड़े कतरन डाल सकते हैं, केसर थोड़े से डाल दे तो डेकोरेशन करें तो थोड़ा अच्छा भी दिखता है, खाने का मन भी होता है और बहुत ही स्वादिष्ट लगता है। तो आप भी इन गर्मियों में ये जोधपुर के प्रसिद्ध मिश्री लाल जी की होटल की मखनिया लस्सी बनाइए और इसका आनंद लीजिए। रेसिपी वीडियो आपको पसंद आया है तो लाइक, शेयर और कमेंट करना बिल्कुल भी ना भूलें। फिर मिलेंगे एक अच्छी सी रेसिपी के साथ, तब तक के लिए स्वस्थ रहिए, मस्त रहिए और सबसे बड़ी बात खाते रहिए। धन्यवाद।